Matinee show is brought to you by Livogen tonic. थकान और कमजोरी से दे आजादी।
इतनी थकान, मैराथन भाग रहे हो?
मैराथन? अरे मैं तो रोज ऐसे ही थकी रहती हूँ।
थकान और कमजोरी खून में आयरन की कमी के लक्षण हैं। लीजिए Livogen tonic. इसमें है ऑर्गेनिक आयरन और कई ऐसे तत्व जो दें थकान से आजादी।
नमस्कार, मेरा नाम है दिव्यांशी और आप देख रहे हैं The Lallantop. The Lallantop में आज हमारे साथ मौजूद है एक बेहद खास मेहमान, जानी मानी पंजाबी एक्ट्रेस और सिंगर, जिनका हाल ही में नया गाना आया है Nawazuddin Siddiqui के साथ। आप आपने उस वीडियो को जरूर देखा होगा, baarish ki jaaye नाम से गाना है। बहुत बहुत स्वागत है सुनंदा आपका।
Thank you very much. Sat Shri Akal, namaskar everybody. Thank you so much.
Sunanda, सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई, एक सौ सोलह मिलियन बार इस गाने को, baarish ki jaaye को YouTube पर देखा जा चुका है। आ, बहुत ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स है ये। आ, क्या एक्सपेक्ट किया था इतना ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स इस गाने के लिए आप?
Actually song's title is baarish ki jaaye and हाँ, एक्सपेक्टेड था, मतलब ऐसा था कि लोग इसको बहुत प्यार करेंगे क्योंकि एक बड़ी क्यूट सी you know story थी गाने की और ऑडियो बहुत अच्छा था गाने का, म्यूजिक बहुत अच्छा था, वीडियो बहुत अच्छा था। देखिए, जब भी कोई भी इंसान कोई भी प्रोडक्ट बनाता है तो उसे उस पर बेहद सबसे पहले उसको कॉन्फिडेंस होता ही है कि uh, क्योंकि जब कोई लिरिसिस्ट है या कोई आर्टिस्ट सिंगर है, कोई भी है, तो उसके पास बहुत सारी ऑप्शंस रहती हैं गानों की, या अगर वो मूवी कर रहा है तो मूवीज की, तो वो हमेशा वही चीज को पिक करता है जिसका उसको ये पता हो कि हाँ, ये चीज को लोग आ, मेरे बाकी चीजों से ज्यादा प्यार करेंगे। तो ये गाना भी कुछ ऐसा ही था और हमें ये था कि लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। नवाजू सर को ऐसा थोड़ा सा था, he was like कि लोग गाना सुनेंगे, देखेंगे, एंड I was like कि आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं। वो कहते कि मैंने कभी आ, आ, गाना ऐसे नहीं किया है, कभी गाना शूट ही नहीं किया है, मूवीज ही की हैं अभी तक, तो पता नहीं है जो सिंगल ट्रैक्स होते हैं उनका क्या रिस्पॉन्स होता है, उसको कैसे लोग you know देखते हैं। तो I was like कि नहीं, हमने गाने ही किए हैं, तो लाइक like, अच्छा है, लोगों को पसंद आएगा। एंड लोगों लोगों ने पसंद भी बहुत किया, बहुत ऑडियंस ने प्यार दिया है। जी।
आ, सुनंदा, इस इस गाने से जुड़ने की कहानी क्या रही आपकी, कि कैसे कास्टिंग वगैरह क्या हुई, उसके बारे में कुछ बताना चाहती हैं हमारे दर्शकों को।
जैसे मैं जानी जी और अरविंदर खैरा जी जो डायरेक्टर हैं, जानी जी राइटर हैं, आपको पता ही होगा। और हम सबकी एक टीम है, लाइक मेरे जो most of the single tracks हैं वो हमने इकट्ठे किए हैं। और एक जब टीम बन जाती है तो आपका एक जो बिलीव लेवल होता है वो थोड़ा अप हो जाता है किसी भी बंदे के साथ कि इसके साथ मैंने इतना काम किया है। तो जो मेरी टीम है पिंकी पाजी एंड ऑल, जो हम like mad for music sky digital के साथ मैं काम कर रही हूँ पाँच साल से, तो मेरी एक टीम है जो लाइक डिसीजंस लेते हैं, जिनको ज्यादा you know मेरे से ज्यादा जिनको लोगों जिनको पता रहता है कि हमें क्या अभी जो नेक्स्ट मूव है हमारा क्या होगा। तो ऐसे ये गाना भी मेरे पास आया। जब ये गाना ये गाने के एक हफ्ते पहले या पाँच छह दिन पहले मुझे पता चला कि I am doing this song. और मुझे ये हालांकि इतना इतनी खबर थी कि ये गाना है, इसमें थोड़ा सा जो लड़की है वो ऐसे बच्ची सी है या पता नहीं वो उसको कोई इनसिक्योरिटी है ऐसा था, लेकिन है क्या वो कैरेक्टर वो मुझे ऑन लाइक सेट पे जाके पता चला जिस दिन मैं रेडी हो रही थी कि ये कैरेक्टर है, एक स्पेशल चाइल्ड का कैरेक्टर है, तो वो मुझे वहां पे जाकर पता चला।
हम्म।
I was ready to do it कि हाँ I know like जो एक बन जाता है ना आपके एक आ, आ, कैसे बताइए, जैसे जो डायरेक्टर है उनको पता रहता है कि मैं इसको ये बोलूंगा ये कर देगी, मुझे ये उनके बारे में पता रहता है कि ये जो भी करेंगे मेरे लिए अच्छा ही करेंगे, तो ये चीज हो जाती है। या
आपने जब आप, आप आपने बताया आपको तभी पता चला जब आप सेट पर गई कि ये कैरेक्टर है, तो आपने वहां पे इम्प्रॉम्प्टू चीजें हुई या फिर कोई खास तैयारी समय लिया आ, कि करने के लिए, या फिर you just got into that character and started, <laughs> how it happened?
हम्म हम्म। नहीं, जिस दिन मेरा मेकअप हो रहा था ना, तो मुझे पहले जो कपड़े वगैरह दिए गए मैंने पहने, सॉरी कपड़े मैंने वैनिटी में जाके पहने, चेंज किए।
हाँ जी।
uh, मेरे होटल रूम में ही मैं मेकअप करवा रही थी, तो मेरे रूम में जब मेकअप हो रहा था तो मैंने देखा नहीं अपने आप को, जब लाइक सामने शीशा नहीं था, तो वैसे भी सुबह चार पांच बजे का टाइम था, तो सो के बंदा उठा होता है जैसे ना, नहाए फ्रेश हुए, तो मैं ऐसे बैठ गई मेकअप आर्टिस्ट के सामने, वो दोनों अपना काम कर रहे हैं। और मेरी आदत है कि जब भी शूट होता है तो शूट शुरू होने से पहले मैं जैसे हनुमान चालीसा या कोई शब्द लगाकर सुनती हूँ, तो वो लगा, मैं उस मैं अपने उस चीज में थी, उस वो वाले चल रहा था मेरा पार्ट की वो चल रहा था और मैं आराम से ऐसे बैठी हूँ। अच्छा जी, मैंने ना खुद को देखा नहीं कि मुझे उन्होंने रेडी कर दिया है।
हम्म।
तो जब आ, हमारे जाने का टाइम था कि जस्ट दस पंद्रह मिनट रह गए, तो she was like कि आप देख लो एक बार, आपको ठीक है। मैं क्या हाँ देखती हूँ। तो मैंने देखा अपने आप को शीशे में, तो मेरा जो भी उन्होंने कलर फेस पे किया हुआ था और बाल जो बनाए, I was like कि अच्छा, मतलब मैं उनको कुछ बोल नहीं सकी। मुझे लगा कि एक हिस्सा है मेरे करेक्टर का होगा जो ऐसे है, लेकिन जी थोड़ा बहुत मुझे ऐसे जरूर लगा कि शायद जो मेरी ऑडियंस है वो इसको पॉजिटिवली देख ले, क्योंकि most most of the times क्या रहता है, जो एक फीमेल आर्टिस्ट को भी रहता है कि मैं ग्लैमरस दिखूं, you know मैं क्यूट सी प्यारी गोरी चिट्टी सी ऐसे लड़की दिखूं। तो मेरे मन में वो तो नहीं था कि मैं ग्लैमरस दिखूं, मेरे मन में सिर्फ ये था कि लोग मुझे ऐसे देख के मुझे पहचान जाएं कि मैं ही हूँ, लाइक वो थोड़ा एक मुझे ये था। तो मैं थोड़ी उसको लेकर कॉन्शियस की I mean सभी मेरा मजाक तो नहीं उड़ाएंगे जब मैं सेट पे जाऊंगी, है ना, ये चीज थोड़ी सी थी मेरे में। uh, मतलब मेरा एक uh, वो चुलबुला सा पार्ट भी चल रहा था मन में, थोड़ा डर भी चल रहा था, थोड़ी एक्साइटमेंट भी चल रही थी कि नवाजू सर को मैंने मिलना है। मैंने सेट पे उनको पहली बार मैं सेट पे मिली उनको, तो वो भी मुझे था कि सर को भी मिलना है आज पहली बार। तो सब कुछ ऐसे मिक्स सी एक फीलिंग थी। लेकिन जो भी हमने किया वो ऑन the spot जा रहा था कि वो मुझे बता देते थे कि ऐसा है कि फील ऐसा है, हमें ये चीज प्ले करनी है, तो वो पता नहीं वो ऑटोमेटिकली आ जाता था और प्ले हो जाता था। ऐसा बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि you know uh, मुझे इसके लिए तैयारी करनी है, ना ही मेरे जो डायरेक्टर हैं खैरा जी, ना ही मुझे उन्होंने बोला कुछ कि आप तैयारी करो या कुछ, पता नहीं बस ऐसे ही हो गया।
Spontaneous. Mm-hmm.
या
It it went with the flow and it came out so good. So yes.
या
Nawazuddin Siddiqui की आपने बात की, आप पहली बार वहां पर मिली, तो जैसे वो एक्टिंग में दिग्गज माने जाते हैं अपने, तो आपको इनपुट मिलते थे उनसे सेट पर कि कि इसको थोड़ा ऐसे कर दो, इसको थोड़ा वैसे कर दो, इस तरह की, या फिर क्या चीजें सीखने को मिली उनसे, उसके बारे में क्या कहेंगे?
जी। To be very honest, he was very happy on the set and he was like कि ये झूठ बोल रही है कि इसका पहला गाना है, इसका ये पहला गाना नहीं है। And I was like मेरा सच्ची में ऐसा पहला गाना है कि पहली बात कि मैं फीचरिंग कर रही हूँ किसी गाने में, क्योंकि मेरे खुद के सिंगल ट्रैक्स ही आए हैं जितने भी आए हैं, कोई ड्यूट सॉन्ग नहीं है मेरा या कोई मेरा ऐसा। तो मैं क्या नहीं कि मैं पहली बार ही कर रही हूँ कि मुझे नहीं पता था कि ये क्या रोल है। लेकिन he was very happy and वो बहुत ही you know cooperative थे सेट पे। जैसे आ, ऐसे नहीं था कि वो कहीं पे भी रूड हो रहे हैं या उनको ऐसे है कि टाइम ज्यादा लग रहा है या कम है या कुछ ऐसा हो रहा है। दोनों ने लाइक जैसे पता नहीं जल्दी जल्दी ऐसे काम होता गया। वो उनका जो टेक होता था वो कर देते थे, एक ही टेक कर देते थे, इधर हमारा एक ही टेक हो जाता तो चलो बस हो गया हो गया हो गया, that's it, ऐसे था।
तो उनकी जैसे एक छवि बनी हुई है कि बड़े सीरियस से एक्टर हैं और उसी तरह के रोल्स भी करते हैं, तो क्या सेट पे भी आपको ऐसे ही लगा कि वो वैसे ही हैं या फिर हंसी मजाक चलता रहता था?
या वो बिल्कुल ही ऑपोजिट थे, बिल्कुल ही ऑपोजिट थे। आई I mean mean, uh, बहुत कम बोलते हैं वो सेट पे। मुझे ऐसे लगता था पहले कि शायद मैं ही खड़ूस हूँ या शायद मैं ही ऐसी हूँ जो सेट पे नहीं बोलती है। मैं बहुत कम बोलती हूँ। आई I mean mean, जितना मुझे काम रहता है मैं सिर्फ उत, उत, उतना सा ही बुलाती हूँ बुलाती हूँ लोगों को। तो मुझे था कि मैं ही ऐसी हूँ, वो भी मेरे जैसे थे, वो भी बहुत कम बोलते थे। बट ऐसा था जब भी कोई उनको बुलाता था तो हंस के बोलते थे सबके साथ। और जो जैसे हम उनको मूवीज में देखते हैं उससे तो वो बिल्कुल ही ऑपोजिट थे, वैसे तो वो थे ही नहीं। वो बहुत बड़ी जेंटल से, बहुत you know was very kind, was very बस जो सोबर सी पर्सनैलिटी होती है ऐसे।
Uh, Sunanda, आपकी जर्नी पर आते हैं। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से फिर पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री में भी आपने काम किया, गाने आपके आते रहे, तो क्या बचपन से आपको ऐसा लगता था कि एक्टिंग में जाना है या सिंगिंग में जाना है, या ये सब ऐसे ही हुआ विद the flow, जैसे चीजें आपने अभी बताया था आपके रोल के साथ हुआ कुछ ऐसा?
जी, ये ऐसे ही हुआ with the flow.
<laughs> अच्छा।
I mean किसने सोचा था? किसी ने भी नहीं सोचा था। I mean uh, मुझे ये नहीं पता था कि मुझे कोई एक्टर बनना है या कोई सिंगर बनना है, लेकिन मैं अट्रैक्ट होती थी। जैसे टीवी पे कोई जब लड़की आती थी, कोई डांस करती थी या कोई you know expressions अच्छे देती थी, तो मैं हमेशा अपनी मम्मा को ऐसे बोलती थी, ये तो मैं भी कर सकती हूँ। She was like, हाँ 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 मैनू पता जिन्ना तू कर सकती है ना, मैनू तेरे बारे पता है। And I was like कि नहीं मम्मा मैं भी कर सकती हाँ, मैनू मैनू मौका मिले तो मैं भी टीवी च जा सकती हाँ। बट I mean कभी कभी भी मैंने प्लान नहीं किया कि you know कैसे जाऊंगी या कैसे क्या होगा, अपने आप ही हुआ जो भी हुआ, like with the flow.
and और और अच्छा हुआ, कमाल हुआ।
या और अभी तक जो हो रहा है ना, अभी तक ऐसे ही हो रहा है, मुझे कभी पता ही नहीं होता है और कि हमने क्या करना है, बस मैं जाके कर देती हूँ। अभी आपका जो इंटरव्यू था मुझे दस पंद्रह मिनट पहले ही पता चला है कि इंटरव्यू है। अभी मैं सो रही थी, राइट अवे सो के उठ के ऐसे बैठ गई कि चलो इंटरव्यू है। I mean मेरे दिमाग पे कोई ऐसे बोझ नहीं रहता है कि इंटरव्यू होगा, शाम को हमने रेडी होना है, ये होना है। जो भी मैं करती हूँ with like with the flow करती हूँ, कभी प्रिपेयर नहीं करती हूँ।
और इससे मुझे लगता है इससे सबसे अच्छी बात होती होगी जो जो आज के जमाने में हम रह, रह रहे हैं, जहाँ पे एंजाइटी रिडन सेल्फ बन गई है हमारी कि हर चीज से पहले, I think उससे बहुत फ्री फ्रीडम सा महसूस होता होगा।
जी जी जी, बहुत फ्रीडम, बहुत फ्रीडम।
<laughs>
जैसे एक थोड़ा सा ऐसे भी रहता है, you know we are female artist, तो रेडी भी होना है, कपड़े भी अच्छे पहने हैं, कानों में भी कुछ अच्छा हो, हाथों में कुछ अच्छा हो, गले में कुछ you know makeup अच्छा किया हो। तो टचवुड वो चीज से तो मैं शुरू से बहुत परे रही हूँ। मुझे कभी, अभी मैं राइट अवे सो सो के बाल ब्रश किए, ऐसे सो रही थी ऐसे आपके सामने आ गई, क्योंकि मुझे ऐसी आदत है। जैसे इस काम में ना मेरी परवरिश हुई ऐसे है कि ऑन the spot मेरे को चीजें पता चलती कि हम यहाँ जा रहे हैं, ऐसे करना है। तो वो मुझे लड़कियों वाले कभी वो चीजें हुई नहीं कि मुझे ये पहन के you know बैठना है, मेरी पर्सनैलिटी ऐसी है, लोग मुझे देख रहे हैं तो I have to get ready, है ना, I have to get my makeup done, ऐसी चीजें ऐसे बन के लोगों में आना है, वो मुझे कभी भी नहीं हुआ है।
You are what you are. <laughs>
या जैसे है वैसे आ जाते। या
कमाल की बात है, मतलब इससे सीखना चाहिए, बहुत जरूरी है ये। इतना कितना समय बचता होगा फर्स्ट ऑफ ऑल। और <laughs>
बहुत समय बचता है। अगर मैं यही आ, मुझे चार बज के छह मिनट में फोन आया कि आ, उठ जाओ आपका इंटरव्यू है, तो मैं गई अपने वहां, मैंने बाल ब्रश किए और मैं यहाँ आके ऐसे बैठ गई कि ठीक है मेरा इंटरव्यू है, थोड़ा बहुत लिपस्टिक लगा ली कि ठीक है, नहीं तो अगर मैं मेकअप करने जाती तो आधा पौना घंटा ऐसे ही जाता you know. तो बस ठीक है, जो भी अभी तक मेरी लाइफ में हुआ वो विद the flow ही हुआ है।
तो अगर हम जानना चाहें आपको इसे एक एक टर्म में या फिर एक लाइन में या फिर छोटा सा ब्रीफली बताना चाहें कि वो एक ऐसा कौन सी फिलोसफी रही है, वो क्या फलसफा रहा है जो आपने throughout your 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 career, your बचपन एंड राइट now वो चलता रहा है आज तक, क्या कहना चाहिए?
हम्म। हम्म। मैंने मैंने कभी भी अपने पे भरोसा करना नहीं छोड़ा। मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं वो अपने पे ही विश्वास नहीं करते हैं, उनको अपना ही नहीं पता होता है। जब मैं इस इंडस्ट्री में आई ना, आप मानो मुझे सिंगिंग का कुछ भी नहीं पता था एंड अभी भी कुछ नहीं पता है मेरे को। मुझे कैमरे का कोई आ, खबर ही नहीं थी कि कैमरे पे कैसे काम करना है, डायरेक्टर किसे बोलते हैं, you know producer किसे बोलते हैं, म्यूजिक डायरेक्टर कौन है, कैमरा कैसे आता है आपके आगे, मुझे कभी भी नहीं पता था। सिर्फ एक ही चीज थी मेरे साथ हमेशा, वो मेरा कॉन्फिडेंस था। जब भी मैं I mean जब भी मेरे को कोई काम बोलता था ना, तो मैं ऐसे नहीं बोलती थी कि सही ये कैसे करना है, मैं उनको ऐसे हो जाएगा बताओ करना क्या है <laughs> you know कि जैसे मुझे बहुत एक्सपीरियंस है कि क्या है कैसे है। I, मैं हमेशा ही ऐसी थी कि हो जाएगा ना, बताइए क्या करना है। ये गाना भी जब हम शूट कर रहे थे तो वहां पे जब कैमरा रोल होने वाला था तो खैरा जी वाज लाइक कि ऐसे ऐसे है, एक स्पेशल चाइल्ड है, चाइल्ड है, आप ऐसे आओगी, आप ऐसे बोलोगी, ऐसा है, मैं हो जाएगा कोई बात नहीं है, इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो मैं जो मेरा बचपन में भी अभी भी जो मेरे साथ चल रहा है कि मैं किसी से भी ज्यादा अपने पे भरोसा करती हूँ। मुझे अपने आप से दोस्ती है, अपने आप पे भरोसा है, अपने आप पे मेरे को पूरा वो है कि मैं जो मेरे को कोई देगा मैं उसको करने की पूरी कोशिश करूंगी। मैं कभी भी ऐसे नहीं होती कि you know डोल जाऊंगी, क्या होगा कैसे होगा, वो मैं टच वुड कभी नहीं हुआ मेरे साथ।
अभी आपने बताया कि आपने कोई कोई फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं ली किसी भी चीज की, मतलब टेक्निकलिटी नहीं है, स्पॉन्टेनिटी है, और स्पॉन्टेनिटी मजेदार है।
कौन या
तो तो जैसे गाने का होता है, आप प्रैक्टिस वगैरह करते होगे, वो तो जैसे लोग होते हैं, रियाज करते हैं, चीजें करते हैं, तो मतलब what you do to keep up with your this music thing?
देखिए जी, मेरे साथ थोड़ा ऐसे हुआ कि लोग बहुत मेहनत करते हैं, बहुत सीखते हैं, फिर जाके उनको फेम मिलता है, फिर जाके उनको you know पहचान आती है। टचवुड, I mean मेरे पास पहले फेम आया, उसके बाद मुझे सीखने के लिए टाइम मिला। फेम आने के बाद मेरे पास टाइम ही नहीं था। दिन में दो दो शोज, तीन तीन शोज होते थे मेरे पास, तीन तीन शो डे एक दिन में। और कई बार लाइक ट्रैवलिंग इतनी हो जानी मेरी, you know, and कई बार गाड़ी में बैठ के रेडी हो जाना कि नेक्स्ट शो पे जाना है, you know, कपड़े चेंज करने हैं, ऐसे ऐसे। तो मुझे टाइम ही नहीं मिला uh, सीखने का। लेकिन मैं सबको ये बोलना चाहूंगी कि अगर आपको किसी भी चीज में इंटरेस्ट है कि आप ये करना चाहते हो तो आप उसको सीखो, उस पर टाइम इन्वेस्ट करो। मैं नहीं कर पाई क्योंकि मुझे पता नहीं था मुझे यहाँ आना है। मुझे अगर पता होता तो शायद मेरे पेरेंट्स मेरे पे इस बात पे ध्यान देते कि इसका इसमें मन है तो इसको ये कराओ। तो उन्होंने भी मुझ पे ऐसे, क्योंकि मैंने कभी उनको नहीं बोला है कि मुझे ये करना है। ये लकीली I don't know परमात्मा ने मेरे लिए ये काम चुना, बट uh, uh, जो भी होता है uh, सिर्फ वो एक you know उसके साथ एक गट फीलिंग के साथ मैंने किया है। लेकिन मैं ये नहीं बोलूंगी कि सीखना, मैं हमेशा ये बोलूंगी कि सीखना चाहिए। और जब मैं गाना करती हूँ, मेरे मुझे uh, सीखने का टाइम नहीं था, लेकिन मैं क्या करती थी कि जब मैं uh, जब मैं uh, अपने शो पे जाती थी तो रास्ते में मुझे जितना भी टाइम मिलता था मैं म्यूजिक को सुनती थी। मैं सिंगर लाइक uh, मैं सीख तो नहीं पाई सिंगिंग को कि कैसे गाना है, मुझे टेक्नैलिटी तो नहीं पता थी, लेकिन मुझे मेरे कान को सुर की बहुत समझ थी कि मैं सुनना एक अच्छे अच्छी लिसनर हूँ मैं शुरू से लेके। तो मैं बहुत गाने सुनती थी, बहुत गाने मैंने सुनने, जितने पुराने गाने जब वो गाते थे तो मैं उसको गाती थी साथ साथ में। तो ऐसे ही मैंने सीखा गा गा के गा गा के कि यार इसको गा रहे हैं, जैसे कॉपी करते हैं कि वो कॉपी किया मैंने लोगों को कि अच्छा ऐसे गाना है तो ऐसे मैं भी गाऊंगी। तो वो चीज करते करते अभी भी मेरे साथ वैसे ही हो रहा है। लाइक टाइम टचवुड अभी भी मैं उस चीज को टाइम इतना नहीं दे पाती हूँ। या
Sunanda, आपका बहुत सारे ट्रैक्स आए, सिंगल ट्रैक्स आए, आपका अपना कौन सा सबसे, मतलब किसमें सबसे ज्यादा मजा आता है आपको गाने में? और अगर दरख्वास्त है हमारी, दो दो लाइनें हो जाए उसकी तो हमारे दर्शक।
मैं आपको baarish ki jaaye सुनाती हूँ जो लेटेस्ट अभी रिलीज हुआ है।
बिल्कुल।
हो तारे उसके हाथ में होने ही चाहिए, जुगनू उसके साथ में सोने ही चाहिए, खुशबू से उसकी सिफारिश की जाए, खुशबू से उसकी सिफारिश की जाए, ऐ खुदा तू बोल दे तेरे बादलों को, मेरा यार हंस रहा है baarish ki jaaye, यार हंस रहा है baarish ki jaaye.
<laughs> Thank you
so much ये रिक्वेस्ट लेने के लिए। uh, Sunanda, एक गाना आया था आपका सोनू सूद के साथ, पागल नहीं होना, न, उस उस गाने का कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे उससे जुड़ना हुआ, कैसा एक्सपीरियंस रहा, थोड़ा सा उसके बारे में भी जानना चाहते हैं।
जी। अच्छा, वो मेरा सिंगल ट्रैक था आ, पागल नहीं होना। और जब मेरी टीम ने मुझे बताया कि आप आपके साथ इस गाने में जो फीचरिंग कर रहे हैं वो सोनू जी हैं।
हम्म,
सोनू कौन? एंड मैं सोनू सूद, मैं सोनू सूद जी कर रहे हैं मेरे गाने में? हाँ ना, आप उनके साथ काम कर रही हो, आपका ये ट्रैक है ऐसे ऐसे। मैंने बोला वाह भाई, ये तो बड़ा you know हमारी ऑडियंस के लिए बड़ी बहुत बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि उन्होंने कभी पंजाब में काम नहीं किया है, ना किसी मूवी में ना किसी गाने में, तो डेब्यू उनका लाइक मेरे गाने से होगा, तो मेरे लिए भी ये बहुत बड़ी बात रहेगी।
हम्म,
एंड ऑब्वियसली हम कोई भी नहीं भूल सकते जितना उन्होंने लॉकडाउन में लोगों की you know help की है ऐसी, तो वो चीजें बहुत ऐसी थी कि हाँ यार ये आ, मजा आएगा और केमिस्ट्री देखेंगे कैसी लगती है, क्या होता है। और ऐसे गाना वो भी जुड़ा जुड़ा और वो भी सेम ऐसे ही थे कि लाइक सेट पे बिल्कुल ऐसे नहीं थे कि रूड हो रहे हैं, या जितने बजे उनको टाइम दिया जाता था कॉल टाइम, उससे वो आधा घंटा पहले ही आ जाते थे।
हम्म।
ये बहुत बड़ी बात थी कि यार हमें ये था कि तंग करेंगे, you know Bollywood के आर्टिस्ट है, थोड़ा बहुत वो हमें ऐसे करेंगे,
ऑन टाइम नहीं, इन टाइम। हाँ।
हाँ कि इतने बजे बोलो तो आ जाएंगे या ऐसे है ना, तो वो टाइम से पहले ही आ जाते थे, हर चीज में खुद हेल्प करते थे, इसको ऐसे नहीं ऐसे कर लेते, ऐसे नहीं ऐसे, तो वो बहुत, बहुत अच्छा था एक्सपीरियंस उनके साथ भी। या
और और इस गाने की थीम के बारे में थोड़ा सा बताना, इस गाने में क्या था?
उस गाने में था कि वो आ, लड़की थोड़ी सी इनसिक्योर है अपने प्यार को लेके, क्योंकि सोनू जी की सिलेक्शन हो जाती है आर्मी में, वो उधर जा रहे हैं, तो उसको ऐसे लगता है कि आ, मैनू पता है मोहब्बत हूँ तू मैनू नहीं करता, कि I know you don't love me now, but मैं फिर भी तुझे प्यार करूंगी और मैं तेरे पीछे इतनी पागल हूँ कि एक पागल भी उतना पागल नहीं होगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये लिरिक्स बहुत अच्छे थे एंड वीडियो का जो कॉन्सेप्ट था वो बहुत अच्छा था। हैदराबाद में हमने शूट किया था फिल्म सिटी में, और बहुत ही मजा आया था। या
हाँ, दिलजीत दोसांझ के साथ आपने फिल्म की पंजाबी सज्जन सिंह रंगरूट, तो मत एक्टिंग में भी आप हैं, मतलब मैं आपको कहूंगी वन वुमेन आर्मी जो होते हैं, डांस भी और जी सिंगिंग भी, एक्टिंग भी, डांस, तो उस उस फिल्म में कास्ट कैसे हुआ और दिलजीत सिंह दिलजीत दोसांझ के साथ काम करने का कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
जी जी <laughs> सेम uh, वही चीज बताऊंगी कि उनके साथ भी जब मेरी मूवी थी तब मेरा मेरा टूर था कनाडा का, मैं वहां से वापस आई थी। जब मैं घर पे आई तो मुझे दो दिन के बाद ऐसे बोला गया कि आ, मुझे राजस्थान जाना है। मैंने कहा क्या वहां पे क्या है? वहां पे ना एक मूवी का शूट है आपकी का। ओके, मूवी का शूट है, क्या है कैसे है?
तो आप बैग्स पैक कर लो अपने। तो मैंने बैग्स पैक कर लिए, तो क्योंकि मैं अपनी फैमिली के साथ ही रहती हूँ, वही सब देखते हैं ऐसा, तो ठीक है अपना पैकिंग वैकिंग कर लिया, सब अच्छे अच्छे कपड़े पहन रख लिए उसमें। तो दे वर लाइक कि आप मूवी कर रही हो दिलजीत जी के साथ में, क्या हाँ ओके नाइस, ठीक है, क्या है इसमें करेक्टर क्या है? तो दे वर लाइक कि स्क्रीन स्पेस बहुत कम है लेकिन करेक्टर ऐसा है।
हम्म।
मैं आपको एक बात बताती हूँ, जैसे ये गाना करने के लिए भी एक रीजन था कि इसमें करेक्टर ऐसा था, कुछ खेलने को था, कुछ दिखाने को था।
हम्म।
मुझे हमेशा से ही, अगर आप वो मूवी भी देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मैं मुझे ग्लैमर से ज्यादा सिंपल और जो हो वैसा ही रोल हो तो वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो उसमें भी कुछ करने को था, इसमें भी कुछ करने को था, I was ready to do. और उनके साथ भी ऐसे, मैं जब उनके साथ मैंने मूवी शूट की तब तो मैं बिल्कुल ही नहीं बोलती थी सेट पे, आई मीन बिल्कुल ही नहीं बोलती थी सिवाय इसके सत श्री अकाल, that's it.
हम्म।
उसके बाद ऐसे बैठ जाती थी। जब मेरा सीन होता था तब मैं उठती थी, जो डायलॉग्स होते थे वो बोल के फिर आके बैठ जाती थी। तब तो मैं बिल्कुल ही नहीं बोलती। अब तो मैं फिर भी जैसे सेट पे थोड़ी बहुत बात कर लेती हूँ, जो मेरे को आर्टिस्ट होते हैं उनके साथ थोड़ा बहुत हंस के लेती हूँ, बोल लेती हूँ। पहले दिलजीत सर के साथ जब मैंने काम किया उन, उनके साथ तो I think मैंने बात ही नहीं की, कोई कोई बात भी नहीं कही। मैं उनको ये भी नहीं बोल सकी कि हाँ सर लाइक मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि हम काम कर रहे हैं। मैं थोड़ी ऐसी हूँ। जैसे सोनू सर भी आए, मैं उनको भी नहीं ये बात बोल पाई, नवाजू सर आए, मैंने उनको भी नहीं ये बात बोल पाई कि मुझे अच्छा लग रहा है। आई I mean mean, ये चीजें मेरे से होती नहीं है। मुझे रहता है कि दिल में रिस्पेक्ट है बंदे के लिए, वो मुझे पता होनी चाहिए, that's it. शायद अगले को पता ही ना लगे, <laughs> कोई बात नहीं, वो मुझे पता है कि इस बंदे के लिए मेरे मन में रिस्पेक्ट है। तो मैं थोड़ी ऐसी हूँ कि काम सी रहती हूँ सेट पे, थोड़ा शांत। या
Sunanda, आखिरी सवाल जाते जाते आपसे पूछेंगे, आपके फ्यूचर प्रोजेक्ट्स कौन कौन से आने वाले हैं? सिंगिंग की तरफ ज्यादा ध्यान होगा, एक्टिंग की तरफ ज्यादा ध्यान होगा, थोड़ा सा बताएं उसके बारे
देखिए, सिंगिंग एक्टिंग दोनों ही मेरे काम का हिस्सा है, वो चलता ही रहेगा, लेकिन प्रायोरिटी जो है वो हमेशा सिंगिंग को रहेगी, क्योंकि इसी से मुझे पहचान मिली है, इसी से लोगों ने मुझे जानना शुरू किया है। और एक्टिंग में आ, मुझे सिर्फ एक ही है कि मैं वही काम करूंगी जिसमें कुछ करने को, दिखाने को कुछ होगा।
में।
मुझे नहीं, या मुझे नहीं कि वो you know सुंदर सी लड़की बनना है और you know कैमरे के आगे या कैसे नखरे से करने हैं <laughs> वो नहीं बनना है। मुझे करेक्टर, मुझे कोई करेक्टर प्ले करने के लिए चाहिए तो मैं एक्टिंग में भी देखूंगी। या
तो आपके कोई नए नए ट्रैक और भी हैं पाइपलाइन में अभी?
मेरी पूरी एल्बम आ रही है, हमारी नेक्स्ट मंथ जो है पूरी एल्बम हम लोग रिलीज कर रहे हैं। मेरी डेब्यू एल्बम है पहली बार, और उसमें भी आपको ऐसी कोलैबोरेशंस देखने को मिलेंगी अच्छी अच्छी। और इंशाल्लाह सब अच्छा ही होगा।
सब अच्छा होगा डेफिनेटली।
Yeah
और बहुत all the best, all the very best for your debut album.
thank you,
और बहुत मजा आया आपसे बात करने में, बहुत कुछ सीखा, वो जो वो सिंप्लिसिटी में, स्पॉन्टेनिटी में, वो सारी चीजें।
thank you,
तो बहुत बहुत शुक्रिया The Lallantop पर आने।
thank you so much, thank you very much, bye bye.